रिसेंटली यूपी के एक गवर्नमेंट फंडेड madrasa allahabad high court का दरवाजा खटखटाते हैं और एक याचिका फाइल करते हैं कि यूपी में गवर्नमेंट एडेड मदरसाज में सरकार को एडिशनल टीचर्स अपॉइंट करने चाहिए। इस याचिका पर कोर्ट ने बहुत गंभीर सवाल उठा दिए हैं जिनका जवाब अब यूपी सरकार को देना है। तो आइए इनमें से कुछ सवालों को देखते हैं। पहला सवाल है, क्या किसी इंस्टीट्यूशन को जो कि रिलीजियस एजुकेशन देती है उन्हें गवर्नमेंट फंड मुहैया कराना चाहिए? क्या यह कॉन्स्टिट्यूशनल कहलाएगा? दूसरा सवाल है, madrasa अनलाइक अदर स्कूल्स इनको रिकॉग्निशन के लिए प्लेग्राउंड नहीं मेंटेन करना पड़ता, तो क्या ये article 21 right to life and article 21 A right to education के साथ वैलिड है? तीसरा सवाल है, क्या अन्य धार्मिक माइनॉरिटीज को भी गवर्नमेंट फंड करती है ऐसे थियोलॉजिकल स्कूल्स रन करने के लिए? और चौथा है, क्या इन स्कूल में लड़कियों को एडमिशन दिया जाता है, और अगर नहीं तो क्या ये एक्ट ऑफ डिस्क्रिमिनेशन होगा under the constitution of India? जो भी है दोस्तों, फिलहाल यूपी सरकार के पास चार हफ्ते हैं इन सवालों के जवाब देने के लिए।